गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आपका Prepp Pointers में। Today is tenth of October, my name is Hitendra Chaudhary और आज हम लोग Prepp Pointers में कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। तो, अ, नोबेल प्राइज़, अ, मिलने की जो शुरुआत है वो हो चुकी है। तो हम लोग पिछले दो दिन से भी हम लोगों ने नोबेल प्राइज़ के बारे में बात किया था। कल हम लोगों ने फिजिक्स के नोबेल प्राइज़ के बारे में बात किया था। आज करने वाले हैं केमिस्ट्री में जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है, किस डिस्कवरी के लिए मिला है वो भी हम लोग जानेंगे। उसके अलावा आरबीआई की जो अभी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी उसकी मीटिंग हुई है, जिसके अंदर जो रेपो रेट है उसको चेंज नहीं किया गया है। लेकिन यहाँ पे एमपीसी की जो अप्रोच है बेसिकली मॉनेटरी, मनी सप्लाई के लिए या मॉनेटरी पॉलिसी के लिए, वो थोड़ी सी चेंज हुई है, उसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ऑलरेडी यहाँ से यूपीएससी प्रीलिम्स में कई बार सवाल आ चुका है, ये हम लोग देखेंगे। उसके अलावा रतन टाटा जी की डेथ हुई है, थोड़ा उसके बारे में जान सकते हैं। मालाबार एक्सरसाइज 2024 अभी इंडिया में हुई है, हर साल होती है, थोड़ा इसके बारे में जानेंगे। ASEAN India and the East Asia summit क्या है, इसके बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि मोदी जी वहां पे जाएंगे मीटिंग को अटेंड करने के लिए। उसके अलावा अमेरिका के साथ हम लोगों ने एक अग्रीमेंट किया है और M Q nine eight Reaper हम लोग जो है वो बनाने वाले हैं। ये पूरा मामला क्या है बताऊंगा आपको। उसके अलावा मेस ऑब्जर्वेटरी जो कि, अ, लद्दाख के अंदर है, हैनले के अंदर है, अ, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है जी, यहाँ से यूपीएससी में क्वेश्चन आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं बेसिकली। साइंस एंड टेक वाले सेक्शन से या करंट अफेयर वाले सेक्शन से आप इसको पढ़ सकते हैं। चलिए, तो नोबेल, अ, प्राइज़ केमिस्ट्री के अंदर, अ, मिल चुका है, तीन लोगों को मिला है इस बार। अ, डेविड बेकर जिनमें से एक हैं, एंड डेमिस हैजबीज यूके से हैं, और जॉन एम जंपर ये भी यूएसए से हैं। तो तीन लोगों को मिला है। इसमें से आधा जो प्राइज़ है वो मिस्टर बेकर के हिस्से में गया है, आधा जो प्राइज़ है वो इन दोनों हिस्से में बंट गया बेसिकली। तो इस तरह से ये इनको मिला है, क्योंकि ये जो, अ, मिस्टर, अ, डेमिस हैजबीज है और जो, अ, जॉन एम जंपर हैं, इन्होंने एक, अ, स-, अ, डी-, मतलब रिसर्च के ऊपर काम किया था, और जो बेकर साहब हैं इन्होंने अलग रिसर्च के ऊपर काम किया था, लेकिन है दोनों एक ही फील्ड से बेसिकली, जिसे हम लोग आज के टाइम में, अ, बायोटेक्नोलॉजी का नाम दे देते हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी और बायोलॉजी दोनों का मिक्सचर है। बायोटेक्नोलॉजी यूपीएससी का one of the favourite topic है, हमेशा यहां से सवाल आते हैं, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसा फील्ड है ना जो हमारी लाइफ को सीधा-सीधा इंपैक्ट करता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। चाहे कोई डिसीज के लिए कोई आपको दवाई बनानी हो, आपको कोई वैक्सीन बनानी हो, हमारी जो क्रॉप्स होती हैं इनकी प्रॉपर्टी को इंक्रीज करना हो, हमेशा बायोटेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगी। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। चलिए अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो, अ, जो डेविड बेकर को जो अवार्ड मिला है वो मिला है कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन के लिए, और जो, अ, जो, जो डेविड बेकर को मिला है इसका कंट्रीब्यूशन क्या हो मैं आपको बात करूंगा। तो ये कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन है क्या?
देखिए, हमारे बॉडी में बहुत सारे प्रोटीन्स हैं। हमारी बॉडी का जो हार्मोनल सिस्टम है, जो सारा सिस्टम है, वो बेसिकली इन्हीं एमिनो एसिड्स या प्रोटीन के द्वारा चलता है। प्रोटीन के डिजाइन, प्रोटीन को डिजाइन करना बायोलॉजी में अपने आप में बहुत बड़ी बात मानी जाती है। एक एक प्रोटीन के स्ट्रक्चर को डिजाइन करना, उसका जो थ्री डी मॉडल होता है, इसमें कई कई साल लग जाते हैं। बेसिकली आप ये मान के चलिए कि एक आदमी पूरी पीएचडी कर लेता है पांच साल में, छह साल में, तीन साल में, चार साल में, एक प्रोटीन को डिजाइन करते करते। इतना कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर होता है। और अब ये मान के चलिए, जब तक आप प्रोटीन के डिजाइन को नहीं समझ पाओगे, किसी पर्टिकुलर प्रोटीन के डिजाइन को नहीं समझ पाओगे, आप उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी नहीं कर सकते हो। कौन सी दवाई, कौन सा ड्रग उसके ऊपर इम्पैक्ट करेगा वो आप नहीं कर सकते। इसलिए आपको प्रोटीन का डिजाइन बहुत कर, जरूर, करना जरूरी होता है। तो बहुत बड़ी रिसर्च है। तो डेविड बेकर ने क्या एक ऐसा मेथड निकाल दिया जिससे आप प्रोटीन के डिजाइन को करने में वो आपकी हेल्प करता है। वहीं जो मिस्टर हेजबीज हैं और जंपर हैं, इन्होंने क्या कर दिया, प्रोटीन स्ट्रक्चर के लिए प्रिडिक्शन क्रिएट कर दी। मतलब इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया और आप इनको जब किसी प्रोटीन के बारे में थोड़ा सा डेटा देते हो, उस डेटा को प्रोसेस करके ये लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसा होगा, और इसकी एक्यूरेसी भी बहुत जबरदस्त है। एक प्रोटीन को डिजाइन करने में आपको सालों लग जाते हैं। अगर आप बहुत लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज भी करोगे ना, तब भी आपको कई महीने तक लग सकते हैं। लेकिन जो मिस्टर हैजबीज ने और जंपर ने मेथड निकाला ना, आप कुछ घंटों के अंदर ही प्रोटीन के थ्री डी मॉडल को डिजाइन कर सकते हो। तो ये जबरदस्त जो है इन्होंने डिस्कवरी इसकी की है और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज वो finally Swedish Academy of Science के द्वारा यहाँ पे दिया गया है। अब आप एक चीज़ देखिए, नोबेल प्राइज जब मिलता है ना, तो जो नोबेल कमेटी है बेसिकली नोबेल प्राइज के लिए जो है, उसने क्राइटेरिया सेट किया हुआ है और वो क्राइटेरिया ये कहता है कोई भी ऐसा रिसर्च, एक ओरिजिनल रिसर्च जो कि ह्यूमन काइंड को, ह्यूमन काइंड समझते हो मतलब सारी कायनात को, मतलब सबको, जो कि ह्यूमन काइंड को इंपैक्ट करता है पॉजिटिवली, हम ऐसी रिसर्च में को देंगे, नोबेल प्राइज देंगे। अब मान लो किसी आदमी ने को 1950 में कोई रिसर्च किया किसी चीज को लेके, लेकिन उस रिसर्च के बेसिस पे जो टेक्नोलॉजी डेवलप हुई जो कि ह्यूमन काइंड को हेल्प कर रही है, वो 1970s में हुई, 1980s में हुई, बहुत बाद 40-50 साल के बाद वो टेक्नोलॉजी हुई। तो जब उस आदमी ने वो रिसर्च की थी, वो जब इन्वेंशन किया था, डिस्कवरी किया था, उस समय वो ह्यूमन काइंड की हेल्प नहीं कर रहा था। लेकिन जैसे जैसे समय पास होता है वो टेक्नोलॉजी हमारी आम जिंदगी का हिस्सा बन जाती है, तब जाके उस आदमी को उसका नोबेल प्राइज मिलता है। तो अगर आप देखोगे ना, नोबेल प्राइज लोगों को 20 साल बाद, 30 साल बाद, 40-50 साल के बाद दिया जाता है, जब उनकी इन्वेंशन लार्जली ह्यूमन काइंड के लिए एक मतलब उनको हेल्प करती है। लेकिन ऐसा मतलब ऑलमोस्ट पहली बार हुआ है कि रिसर्च करने के 4-5 साल के अंदर में ही आपको नोबेल प्राइज मिल गया।
ये बहुत यूनिक घटना अपने आप में। जिस प्रोसेस में 20-30 साल लगते थे नोबेल प्राइज मिलने में, वो इनको सिर्फ 4 से 6 साल के बीच में ही मिल गया, क्योंकि इस डिस्कवरी का इंपैक्ट इतना ज्यादा हुआ है आप इमेजिन नहीं कर सकते। 2 लाख के लगभग प्रोटीन इन्होंने डिजाइन कर डाले। इतने प्रोटीन को डिजाइन करने में आपको 100 साल लग जाते, लेकिन उन्होंने कुछ सालों में ही कर डाले, क्योंकि इन्होंने ऐसा मेथड डेवलप कर दिया। इस वजह से इनको नोबेल प्राइज मिला है। तो जो मिस्टर बेकर हैं, इनकी शुरुआत हुई थी 99 के अंदर, तो उस समय एक रोसेटा प्रोग्राम चला करता था प्रोटीन के डिजाइन के स्ट्रक्चर को समझने के लिए, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इन्होंने एक सॉफ्टवेयर मैसेज का यूज, सॉफ्टवेयर का यूज किया था, जिसे बीस्पोक सॉफ्टवेयर मेथड बोलते हैं। उससे जो है इन्होंने प्रोटीन को डिजाइन करने का मेथड जो है वो निकाल दिया था। ठीक है जी। इनकी जो डिस्कवरी है वो कैसे काम आई? कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन बनाई गई थी ना, उसमें इन्होंने हेल्प किया। उसके अलावा अभी 2022 में 2 साल पहले एक कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन निकली थी अमेरिका में। आपको ड्रॉप नहीं लेना है, आपको इंजेक्शन नहीं लगवाना है, आप उसको अपनी नोज के थ्रू भी ले सकते थे। ये इसीलिए पॉसिबल हो पाया because हम लोग उसका प्रोटीन डिजाइन कर पाए। प्रोटीन डिजाइन अगर नहीं होता तो ये हम लोग एंटीवायरल जो नेसल स्प्रे है वो भी नहीं बना सकते थे। ये इनका रियल लाइफ में कंट्रीब्यूशन रहा। वहीं डेमिस की बात करें और मिस्टर जंपर की बात करें तो इन्होंने अल्फा फोल्ड 2 एक इंटेलिजेंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम में काम किया है। बेसिकली गूगल का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है जिसे हम लोग डीप लर्निंग बोलते हैं, माइंड डीप माइंड भी बोलते हैं उसको, उसमें ये लोग काम करते हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग का बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं और ये प्रोटीन्स को डिज़ाइन करते हैं। करोड़ों प्रोटीन्स इन्होंने डिज़ाइन अब तक कर लिए हैं, जिनको करने में बहुत साल लग जाते थे, इन्होंने उसको बहुत जल्दी कर डाला। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप इसको उस कॉन्टेक्स्ट में समझ सकते हो। तो इसका रिसर्च का बेसिकली मेन सिग्निफिकेंस यही है कि जो सालों की मेहनत लगती थी अब वो कुछ घंटों में ही हो सकती है। हम लोग लोग नए प्रोटीन डिज़ाइन कर सकते हैं, नए प्रोटीन दवाइयाँ लैब के अंदर बना सकते हैं। तो आने वाले समय में ऐसी ऐसी बहुत सारी ड्रग्स आपको मिलेंगी आ, उन बीमारियों के लिए जिनका आज के समय में कोई इलाज नहीं है, thanks to the scientist. ठीक है, चलिए पॉलिसी स्टैंड ऑफ आरबीआई। एक जनरल जनरल तौर पे आपको मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे बताता चलता हूँ, कुछ टर्म्स हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। आ, पहली बात तो Current Affairs को समझने के लिए आपको जो स्टैटिक पार्ट है, जो फाउंडेशनल पार्ट है, उसकी ठीक ठाक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, क्योंकि Current Affairs फाउंडेशन के ऊपर ही टिका हुआ होता है। अगर आपकी फाउंडेशन वीक है तो Current Affairs आपको ऊपर ऊपर से लगे कि आपको समझ में आ गया है, बट उस इन्फॉर्मेशन को आप रिटेन नहीं कर पाओगे लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए, क्योंकि वो इन डेप्थ वो जो रूट्स होते हैं पेड़ के वो नहीं है। तो पहले अपना फाउंडेशनल पार्ट, स्टैटिक पार्ट आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। बैंकिंग सेक्टर कैसे काम करता है, आरबीआई कैसे काम करता है, मनी सप्लाई का पूरा फंडा क्या होता है, मनी अपने आप में क्या होता है, इन्फ्लेशन क्या होता है, वो बैंकिंग के साथ कैसे जुड़ा हुआ है, डिमांड सप्लाई का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इंटरनेशनल ट्रेड इसको कैसे इंपैक्ट करता है, करेंसी फ्लक्चुएशन कैसे काम करती है। ये सब चीज़ें समझने के बाद ना आपको इस तरह के टॉपिक समझ में आते हैं। तो अगर आपका वो वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर तो आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर जिसका वो नहीं है, फिलहाल टॉपिक कवर आपने नहीं पढ़ा है, तो सुन लीजिए, लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि पहले अपना फाउंडेशन क्लियर करिए। एनीवेज, तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की अभी मीटिंग हुई थी आरबीआई के द्वारा, जिसने न्यूट्रल स्टैंड लिया है। अब ये न्यूट्रल स्टैंड के आपको मैं बताता चलता हूं। देखिए, दो तीन चीजें होती हैं। एक होती है अकोमोडेटिव स्टैंड, यहां से यूपीएससी में एग्जाम में क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है। एक होती है विदड्रॉल, मतलब विदड्रॉल मतलब उसका अपोजिट, और एक होता है न्यूट्रल स्टैंड। मोटे मोटे तौर पे आपको बता देता हूं क्या छोटी छोटी चीजें हैं। इन्फ्लेशन, ठीक है, एंड ग्रोथ, दो टर्म है। इन्फ्लेशन मार्केट में तब होता है जब मनी सप्लाई बहुत ज्यादा हो जाती है, ठीक है। मनी सप्लाई ज्यादा होती है तो लोग डिमांड ज्यादा करते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ता है, पहली बात ये। इसके साथ साथ ग्रोथ भी तभी होती है मार्केट में जब मनी सप्लाई बढ़ती है, क्योंकि इन्फ्लेशन ग्रोथ से जुड़ी हुई है। जितना मार्केट में पैसा होगा उतनी ही ग्रोथ होगी, मतलब जीडीपी ग्रोथ की मैं बात यहां पे कर रहा हूं। लेकिन इसका एक नेगेटिव इस एस्पेक्ट यह है कि इससे इन्फ्लेशन जनरेट होता है। जब मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ती है तो डेफिनेटली इकोनॉमी ग्रो करती है, लेकिन उससे इन्फ्लेशन भी तो बढ़ता है ना, करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है। अब आरबीआई के सामने ये एक तरह से मान के चलिए एक डायलेमा है, वो करे तो क्या करे। अगर वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने लगती है तो ग्रोथ के ऊपर इंपैक्ट, ग्रोथ भी कम हो जाती है, और अगर ग्रोथ को बढ़ाने की कोशिश करती है तो इन्फ्लेशन भी बढ़ जाती है। इसीलिए आरबीआई ने क्या किया, एक बीच वाला रास्ता अपनाया, ठीक है, उसको हम लोग न्यूट्रल स्टैंड कहते हैं। फिलहाल स्टैंड कह सकते हो, न्यूट्रल स्टैंड कह सकते हो। एक होता है अकोमोडेटिव स्टैंड। अकोमोडेटिव जो स्टैंड होता है ना, वो ग्रोथ के ऊपर फोकस करता है। वो कहता है भाई इकोनॉमी में ग्रोथ होनी चाहिए, जीडीपी ग्रो करनी चाहिए सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट। इसके लिए उसको मनी सप्लाई इंक्रीज करनी पड़ती है, उसको इंटरेस्ट रेट कम करने पड़ते हैं। जब इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो मनी सप्लाई बढ़ जाती है। ये होता है अकोमोडेटिव स्टैंड। ये तब करती है आरबीआई जब मार्केट में डिमांड बहुत कम हो गई हो, जैसे कोविड नाइनटीन की आप बात कर सकते हैं, मार्केट में डिमांड कम हो रही थी तो उसने क्या किया, मनी सप्लाई को बढ़ा दिया, जिससे जो इकोनॉमिक इंजन है वो चलना स्टार्ट हो जाता है। ये तो होता है अकोमोडेटिव, अकोमोडेटिव स्टैंड जो ग्रोथ पे फोकस करता है। एक होता है विदड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन स्टैंड। ये तब काम करता है जब इन्फ्लेशन को कंट्रोल में करना होता है, जब आरबीआई को लगता है कि भाई बहुत पैसा हो गया मार्केट में, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो गई है, करेंसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा डाउन चली गई है, तब वो मार्केट से पैसे निकालने की कोशिश करता है, मनी सप्लाई को रिड्यूस करने की कोशिश करता है, क्योंकि उसको इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है। और उसके लिए वो क्या करता है, इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज कर देता है।
तो जब अकोमोडेटिव स्टैंड, अकोमोडेटिव स्टैंड होता है तो इन्फ्लेशन, जो, जो, जो इंटरेस्ट रेट है वो कम होता है, और जब विदड्रॉल होता है तो इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया जाता है। जब अकोमोडेटिव स्टैंड होता है तो मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ा, बढ़ाई जाती है, और जब विड्रॉल करती है तो मार्केट में मनी सप्लाई को कम किया जाता है। ये दो स्टैंड होते हैं। न्यूट्रल स्टैंड कहता है, न्यूट्रल स्टैंड ये कहता है भाई ना तो मैं ग्रोथ के ऊपर फोकस करूंगा ना ही मैं इन्फ्लेशन के ऊपर फोकस करूंगा, मैं दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस दूंगा। मुझे ग्रोथ भी चाहिए, मुझे इन्फ्लेशन भी चाहिए। इसे बोलते हैं न्यूट्रल स्टैंड। तो मार्केट में जो सिचुएशन इस समय बन रही है उसको एनालाइज करते हुए, ऑब्जर्व करते हुए आरबीआई ने अपनी अप्रोच को चेंज किया है और आरबीआई कह रहा है कि भाई मैं तो एक न्यूट्रल स्टैंड लूंगा, ना तो मैं ग्रोथ के हिसाब से चलूंगा ना ही मैं इन्फ्लेशन के हिसाब से चलूंगा, मैं बीच का रास्ता अपनाऊंगा। फिर एक हॉकिश स्टैंड भी बोला जाता है जो कि सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए फोकस करता है, इसे हॉकिश स्टैंड बोलते हैं। इसमें इंटरेस्ट रेट को काफ़ी बढ़ा दिया जाता है ताकि मार्केट में मनी सप्लाई कम हो जाए। तो आप ये मान के चलिए कि वह मनी सप्लाई और इन्फ्लेशन का आपस में क्या रिलेशन है, आपको ये समझना पड़ेगा। ठीक है, इन्फ्लेशन मतलब समझ रहे हो, महंगाई की मैं बात कर रहा हूँ। जब मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ जाती है तो इन्फ्लेशन भी बढ़ जाती है, जब मार्केट में मनी सप्लाई कम हो जाती है तो इन्फ्लेशन भी कम हो जाती है। ये आप इसको एक तरह से मान के चलिए। ठीक है जी। तो आरबीआई ने ऐसा क्यों किया, ये न्यूट्रल स्टैंड आरबीआई ने क्यों किया? ताकि इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो बैलेंस हो सके, इकोनॉमी के अंदर स्टेबिलिटी आ सके। जो इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट रेट है उसके लिए हम लोग फ्यूचर में अपने आप को तैयार कर सकें। अभी क्या आपको पता ही नहीं चलता, हर दो तीन महीने में मीटिंग होती है एमपीसी की, कभी इंटरेस्ट रेट ऊपर चला गया कभी नीचे चला गया, तो मार्केट में स्टेबिलिटी नहीं रहती है। अब न्यूट्रल स्टैंड के बाद मार्केट में ये, ये एक, एक सिग्नल जा सकता है कि भाई जो आरबीआई की पॉलिसी है वो स्टेबल रहने वाली है, ना तो बहुत ज़्यादा इसमें चेंजेस आएंगे, तो मार्केट उससे हमें से अपने आप को बैलेंस आउट कर सकती है। तो यही इसका इंपैक्ट होने वाला है। जीडीपी ग्रोथ वो छः सात के पर आसपास जो है वो चल सकती है। अमेरिका के अंदर जो इंटरेस्ट रेट कट होता है या बढ़ता है अमेरिका में, उसके हिसाब से हमारी पॉलिसी को हम लोग बेटर <coughs> सॉरी बेटर उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ कुछ चीज़ें मार्केट में कॉन्फिडेंस आएगा इसकी वजह से, राइट, मार्केट जो है वो स्टेबल हो जाएगी, तो इसका लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। ठीक है जी, चलिए, रतन टाटा जी की अनफॉर्चुनेट डेथ हो चुकी है, आ, मतलब ही वॉज 86 और 87 ईयर्स ओल्ड। 1937 में उनका जन्म हुआ था। बड़ा ही लंबा आ, एक उनका मतलब प्रोफेशनल लाइफ उनकी रही है। 1991 के अंदर वो टाटा सन्स के चेयरमैन सबसे पहली बार बने थे, जेआरडी टाटा जी को रिप्लेस करके। 1991 से लेकर लगातार उन, उन 2012 तक वो चेयरपर्सन रहे, फिर बीच में वो हट गए थे चेयरमैनशिप से, फिर 2016 और 17 फिर से वो चेयरपर्सन रहे। तो उनके लाइफ में बेसिकली उन्होंने टाटा को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। आप मान के चलिए 22 साल तक वो चेयरपर्सन रहे। उन 22 सालों में जो टाटा का प्रॉफिट और रिवेन्यू था वो 50 गुना बढ़ा दिया उन्होंने। 2011-12 में टोटल रिवेन्यू जो टाटा सन्स का था, टाटा ग्रुप का था पूरा, वो 100 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था भाई। फिर वो टेलीकॉम सेक्टर के अंदर भी आए, टीसीएस सॉफ्टवेयर कंपनी है, कंसल्टेंट कंपनी है, इसके अंदर भी आए। कई सारी ग्लोबल ब्रांड जैसे Land Rover, Corpus group, Jaguar group, टेटलेटी, सबको उन्होंने एक्वायर कर लिया। फिर एक उन्होंने नैनो गाड़ी भी निकाली थी, आपको पता है, एक लख लख टकिया कार जिसको बोलते थे, चीपेस्ट कार ऑफ इंडिया। ये सब उन्होंने अपने उसमें किया। इंडियन इकोनॉमी में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा अपने आप में ही। देखो टाटा ग्रुप इतना बड़ा भाई देखिए कंपनी जितनी बड़ी होती है उतनी ज़्यादा सरकार को टैक्स भी तो पे करेगी ना, टैक्स सरकार को बहुत ज़्यादा जाता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है और कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। आप ये मान के चलिए ब्रिटिश टाइम में, अंग्रेजों के ज़माने में माना जाता था कि इंडियन लोग बिजनेस कर ही नहीं सकते, ठीक है, आप तो खेतीबाड़ी करने वाले हो, सांप पकड़ने वाले हो, हाथी पे चलने वाले हो, तो ये एक इमेज थी कि ये तो अनसिविलाइज्ड हैं, ये इकोनॉमिक ग्रोथ कर, कर ही नहीं सकते। लेकिन अब जैसे रिलायंस है, टाटा है, ये बड़ी बड़ी कंपनीज जो धूम मचा रही हैं दुनिया भर में, तो एक नैरेटिव चेंज हुआ है इंडियंस को लेके। भाई Jaguar, Land Rover world renowned luxury brands मानी जाती हैं, अब ये इंडियन कंपनी है, सोच के देखिए, मतलब इंडियन कंपनी ने उनको एक्वायर किया। तो वो एक जो इमेज है हमारी वो बढ़ी। जो टीसीएस की हम लोग बात करते हैं, जो IT sector के अंदर है, वो एक वर्ल्ड की आ, मतलब टॉप फाइव कंपनीज में से आती है, वहाँ पे उसकी वजह से वो सब चीज़ें हुई। तो इवन टाटा ग्रुप जो है काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट वगैरह भी हैं, वेलफेयर के लिए भी काफ़ी कुछ काम करता है, एनिमल्स के लिए, ओल्ड एज पीपल के लिए, कैंसर ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल फ्री चलता है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। पद्म भूषण और पद्म विभूषण मिला इनको, टाटा जी को। हालांकि काफ़ी समय से लोग इनके लिए भारत रत्न की डिमांड कर रहे थे, आ, लेकिन उसको कंसिडर फिलहाल तो नहीं किया गया है। चलिए, मालाबार एक्सरसाइज फाइनली हो चुकी है एट्थ ऑफ अक्टूबर को, आज दस तारीख है तो परसों ये हुई थी विशाखापट्टनम में। तो मालाबार एक्सरसाइज के अंदर चार कंट्री हैं, आपको शायद पहले से पता होगा, इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और जापान। 1992 में इसकी सबसे पहले शुरुआत हुई थी, लेकिन तब ये चार कंट्री इसके अंदर नहीं थी। तब ये बायलेटरल एक्सरसाइज हुआ करती थी बिटवीन अमेरिका एंड इंडिया। बाद में जब इसको एज अ मालाबार एक्सरसाइज हम लोगों ने लिया 2007 के बाद से, फिर इसके अंदर 2015 के अंदर जापान भी आ गया, ठीक है जी, ऑस्ट्रेलिया भी 2020 के अंदर इसके अंदर आ गया। और तब से लेके हर साल ये एक्सरसाइज चारों कंट्रीज मिलके कहीं ना कहीं अपने हिसाब से करती रहती हैं। कभी फिलीपींस में होती है, कभी इंडिया में होती है, कभी जापान ओशन के अंदर होती है, तो वो हम लोग इसको करते रहते हैं। चलिए, ASEAN India and the East Asia summit, तो आज 10 तारीख है, तो आज मोदी जी पहुंचेंगे लाओस के अंदर और वहाँ पे Asia India East Asia summit चल रहा है, तो वहाँ पे पार्टिसिपेट भी करेंगे। तो ये थोड़ा थोड़ा आपको पता होना चाहिए, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। तो ये जो एशियन इंडिया समिट है 2002 में इसकी शुरुआत हुई थी और अब ये एनुअल इवेंट बन चुका है, हर साल इसकी मीटिंग होती है। तो एशियन के अंदर जो है ये 10 कंट्री आती हैं, आपको ये पता होना चाहिए, रट्टा मार लो इसके ऊपर, ठीक है, कौन कौन सी 10 कंट्री हैं भाई एशियन के अंदर। एशियन के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। 1967 इसको एस्टेब्लिश किया था बैंकॉक थाईलैंड के अंदर, और इसके बैंकॉक डिक्लेरेशन भी कहते हैं बेसिकली जब एशियन को बनाया गया था। तो ऐसा नहीं है कि इस एशिया इंडिया समिट के अंदर सिर्फ इंडिया ही जा रहा है, मतलब इन 10 कंट्री के अलावा नहीं, ऐसा नहीं है। अमेरिका भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया भी जाएगा, चाइना भी जाएगा, तो कई सारी कंट्री यहाँ पे पार्टिसिपेट करती हैं। जकार्ता इंडोनेशिया में एशियान का सेक्रेटेरिएट है, तो वो अपने अपने एजेंडा के हिसाब से बात करते हैं। Regional security, cyber threat, terrorism, मतलब पायरेसी ना, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बात की जाती है। तो वो सब हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। चलिए, M Q nine B Reaper, तो आप ये देख ही सकते हो, ये ड्रोन है बेसिकली, ठीक है। और ये ड्रोन हम लोग लेने वाले हैं अमेरिका से, ठीक है। इस ड्रोन के अलावा हम लोगों ने अमेरिकन कंपनी के साथ एक अग्रीमेंट किया है कि हम लोग न्यूक्लियर अटैक सबमरीन इंडिया में बनाएंगे। तो थोड़ा सा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अमेरिकन कंपनी इंडिया में अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाएगी, तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगा, इंडिजिनसली डेवलप करेंगे। तो दो ऐसी सबमरीन बनाने का कॉन्ट्रैक्ट अमेरिका के साथ किया गया है। उसके अलावा ये जो M Q nine B drone है, ये 31 इंडिया के लिए अभी इंपोर्ट वहां से किए जाएंगे। काफ़ी एडवांस ड्रोन ये माने जाते हैं। 1900 किलोमीटर इनकी रेंज होती है, 1700 किलोग्राम तक वेट का पेलोड हो सकता है। 40 घंटे तक, 40 आवर्स तक ये लगातार इसकी इंड्योरेंस होती है, ये सर्विलियंस कर सकता है, ठीक है। अनमैंड होता है ऑब्वियसली, रिमोट कंट्रोल से इसको चलाया जाता है, तो टेंशन ही नहीं है। तो वो हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। चलिए, major atmospheric Cherenkov experiment observatory, जिसे हम लोग बोलते हैं मेस, इसको मेस बोला जाता है। तो ये इनोग्रेट हुई है भाई, कहाँ पे? इंडिया में हुई है इनोग्रेट। लद्दाख के अंदर एक हमारी ऑब्जर्वेटरी है हैनले, वहां पे इसको इनोग्रेट किया गया है। कई सारी कंट्रीज का इसमें कंट्रीब्यूशन भी है, बट मेजरली इंडिजिनियसली ये इंडिया का प्रोजेक्ट है और अभी इसको हम लोगों ने इनोग्रेट किया है। दुनिया का हाईएस्ट, एशिया का लार्जेस्ट इमेजिंग चेरेनकोव टेलीस्कोप है ये। 4300 मीटर की हाइट पे इसको लगाया गया है। इसको इतनी ऊपर क्यों लगाया गया है? क्योंकि देखिए जितना ज़्यादा हाइट होता है ना तो एटमॉस्फेयर उतना ही क्लियर होता है, साफ होता है, पॉल्यूशन नहीं होता है, लाइट पॉल्यूशन नहीं होता है, तो आप आराम से जो है वो ऑब्जर्वेशन अपनी कर सकते हो। लेकिन किस चीज़ की ऑब्जर्वेशन करनी है, सवाल तो ये भी उठता है ना। जो यूनिवर्स के अंदर जो कॉस्मिक इवेंट्स होते हैं, उसकी हम लोगों ने ऑब्जर्वेशन करनी है। जैसे कहीं पे कोई सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ, कोई ब्लैक होल जनरेट हो रहा है, गामा रेज कहीं से आ रही हैं, रेडियो वेव्स कहीं से आ रही हैं, उन सारे इवेंट को यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है। और ये बहुत ज़रूरी है समझने के लिए कि हमारी अर्थ, हमारा एटमॉस्फेयर कैसे काम करता है, क्योंकि हमारे जो अर्थ है वो भी सोलर सिस्टम का पार्ट है, सोलर सिस्टम भी यूनिवर्स का पार्ट है। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। और आप ये भी चीज़ देख के देखिए ना, इंडिया को एक यूनिक सिचुएशन, एक यूनिक स्पेस, यूनिक जगह प्रोवाइड करवाता है वर्ल्ड के अंदर। जब हम लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी इसरो की इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट है और one of the leading space organisation है हमारा इसरो। अब ये भी हम लोगों ने यहाँ पे बना दिया है। तो लद्दाख के लिए तो अच्छा है ही, ऑब्वियसली एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा और वहाँ पे एक्टिविटी बढ़ेंगी। उसके अलावा जो यंग जनरेशन है उनको मोटिवेशन मिलता है कि आप इस फील्ड में जाके भी काम कर सकते हैं। तो यही था इस आर्टिकल में, ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, उसके अलावा फाउंडेशन कोर्स के लिए लगातार मैसेजेस वगैरह आ रहे हैं, कमेंट सेक्शन में बच्चे करते हैं। तो अगर आप भी फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो, नंबर आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इस पर कॉल करके आप सारी इन्फॉर्मेशन फाउंडेशन कोर्स के लिए ले सकते हो। अगर आप फुल टाइम यूपीएससी एस्पिरेंट हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कॉलेज में पढ़ते हो कोई दिक्कत नहीं, आप जॉब करते हो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि कोर्स इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि हर किसी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको मिल जाता है। जो आप क्लास लाइव रिकॉर्ड करते हो, इन केस आप लाइव नहीं आ पाते हो तो उसकी रिकॉर्डेड वर्जन भी जो है आपको दे दिया जाता है। आप आराम से रिकॉर्डेड देख लीजिए। डाउट सेशन, आप डाउट सेशन में आ जाइए, आपको टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं, लाइव आके डाउट पूछ लीजिए, तो बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं। आप वन टू वन मेंटरिंग भी कर सकते हो, आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पे मिल जाती है, तो कोई कमी नहीं है। बेसिकली फुल फ्लेजिड एकदम वेल प्रिपेयर्ड और डिजाइन ये कोर्स है, आप इसको कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद।